दोस्तों, आप लोग अक्सर पूछ रहे हैं कि ultrawide monitor जो है क्या हमें लेना चाहिए, और अगर लेना चाहिए तो ultrawide monitor कम से कम कितने का पड़ सकता है, क्या प्राइसेस चल रहे हैं, इसके बारे में फुल डिटेल्स में बात कीजिए। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग उसी के बारे में बात करने वाले हैं कि ultrawide जो मॉनिटर्स होते हैं उनके क्या प्राइसेस हैं और उसे किन किन लोगों को यूज करना चाहिए, उससे क्या क्या बेनिफिट्स हो सकता है, कहां पर बेनिफिट्स हो सकता है, इन सब के बारे में हम लोग डिटेल्स में समझेंगे। बस इसे समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें और वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला भी बढ़ाते रहें। कमेंट करना ना भूलें कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी जो भी वीडियोज बन रही हैं ये आप लोगों के कमेंट के रिप्लाई में ही बनती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं आगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इससे बेनिफिट्स क्या होता है, किन लोगों को यूज करना चाहिए। तो सबसे ज्यादा आप लोगों ने सुना होगा कि ये वीडियो एडिटिंग्स में जो है काफी हेल्प करते हैं। वीडियो एडिटिंग में इसलिए हेल्प करते हैं कि वीडियो एडिटिंग के टाइम में हमें टाइमलाइन थोड़ी लंबी मिल जाती है, तो अच्छे से हम उसको देख करके कट कर पाते हैं, उसमें जो है हम वीडियो को एडिटिंग कर पाते हैं। लेकिन उस कंडीशन में कोई बड़ी स्क्रीन भी उतना ही काम करेगी। ultrawide अगर सही मायने में देखा जाए मल्टीटास्किंग में ज्यादा काम करता है। जिन लोगों को दो डिस्प्ले की जरूरत है, जैसे ट्रेडिंग्स वगैरह में दो डिस्प्ले की अगर जरूरत है तो आप एक ही ultrawide monitor रख सकते हैं। उससे क्या होगा, ultrawide होने की वजह से सेंटर मान करके आप दोनों तरफ दो विंडो खोल पाते हैं और दोनों में ही आप बराबर काम कर पाते हैं। बीच में कोई भी जो है आपकी दूरी या डिस्टेंस नहीं मिलता है। ये ultrawide में सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। लेकिन वहीं पर दो मॉनिटर अगर रखते हैं तो दोनों कितना भी बेजललेस होगा, लेकिन बीच में आपको डिस्टर्बेंस पैदा करता है। वही सारी चीजें ultrawide में नहीं होता है। तो जिन लोगों को मल्टीटास्किंग पर काम करना है और हमेशा दो विंडो खोल करके एक ही साथ रखना है, उनके लिए बहुत अच्छा काम करता है। एडिटिंग में भी कई बार ऐसी जरूरत होती है कि आधे में तो हम टाइमलाइन के ऊपर काम कर लेते हैं, आधे में हम चाहते हैं कि इमेजेस फोटोज वगैरह रख करके हम जो है कब किसको लाना है, कब किसको यूज करना है, तो ये अपने हिसाब से आप काम कर सकते हैं। कुल मिला जुला करके एडिटिंग के टाइम में भी हमें मल्टी विंडोज की जरूरत होती है और ट्रेडिंग वगैरह के टाइम में भी हमें मल्टी विंडोज की जरूरत होती है। तो उन सारे कंडीशंस में दो मॉनिटर का जगह जो है एक ultrawide monitor ले लेता है और उसके अंदर दो मॉनिटर का फील आप ले पाते हैं। इसीलिए एक ही मॉनिटर के खर्चे में जो है आपका दो मॉनिटर का काम हो जाता है। और सबसे बड़ी बात कि बीच की जो दूरी बन रही है, बीच का जो ब्रेक बनता है, वो खत्म हो जाता है। तो इसीलिए उन लोगों को जो है ultrawide monitor का इस्तेमाल करना चाहिए जिन लोगों को दो विंडोज की हमेशा ओपन रखने की जरूरत होती है, यानी दो मॉनिटर की जरूरत है तो आप एक जो है ultrawide monitor यूज कर सकते हैं। आइए अब हम बात करते हैं कि इसमें कौन-कौन से मॉनिटर आ रहे हैं, इनके क्या-क्या प्राइसेस हैं। तो सबसे ज्यादा ultrawide में जो काम करती रही है कंपनी, वो करती रही है एलजी का। एलजी का बहुत सारे मॉडल्स आते हैं। सबसे कम प्राइस की अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो है एलजी का आता है twenty nine W I five Wl500 ये मॉडल जो है बहुत ही सस्ता मॉडल है और 29 इंच के अंदर आने वाला ये Full HD का मॉनिटर है। आईपीएस पैनल के साथ में आता है, एच डी आर टेन का सपोर्ट मिलता है और एस आर जी बी 99% आता है, यानी कि आप इसमें कलर एक्यूरेसी का काम भरपूर देख सकते हैं, फोटो प्रोसेसिंग, वीडियो एडिटिंग सब कुछ कर सकते हैं बेहतर ढंग से। खास करके विशेष ध्यान रहता है इस टाइप के मॉनिटर्स का, कंपनियों का, कि ये वीडियो एडिटिंग्स वाले लेंगे, इसीलिए कलर एक्यूरेसी का बहुत विशेष ख्याल रखा जाता है। इसीलिए एस आर जी बी 99% होने की वजह से कलर एक्यूरेसी बहुत अच्छा मिलने वाला है आपको और बहुत ही स्लिम बेजल के साथ में ये आपको मिल रहा है। दो एच डी एम आई का सपोर्ट इसके अंदर मिल रहा है, इसीलिए आपको फुल फ्लैश में आपको इसको यूज करने के लिए आपको मौका मिल रहा है। आप इसको ले सकते हैं। बहुत ही प्यारा ब्लैक कलर में जो है दिखने वाला है 29 इंच के अंदर। इसी के अंदर दूसरा मॉडल है, इन दोनों में कोई खास अंतर नहीं है, दोनों में से कोई सा भी आप बाय कर सकते हैं, दोनों का ही मैं लिंक दे रहा हूं। अगर फर्स्ट मॉडल की अगर हम बात करें तो अभी फिलहाल जो प्राइस चल रहा है सत्रह हजार रुपये में ये फर्स्ट मॉडल मिल जाएगा 29 इंच के अंदर, और जो दूसरा मॉडल है वो भी 29 इंच के अंदर ही है, वो जो है सत्रह हजार पाँच सौ रुपये में आ रहा है। वो थोड़ा नया मॉडल है, इसके बाद का आया हुआ है, इसलिए हो सकता है प्राइस का अंतर, लेकिन फिलहाल कोई अंतर वैसे दिख नहीं रहा है। सारी की सारी फैसिलिटीज लगभग लगभग बराबर ही दिख रही हैं। उसके बाद नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो वो है 34 इंच के अंदर। 34 इंच के अंदर अगर आपको मॉनिटर चाहिए ultrawide के अंदर तो आप इसको भी ले सकते हैं, लेकिन इसके अंदर एक प्रॉब्लम है। एलजी का ये 34 इंच का ultrawide Full HD है, ये Full HD में 34 इंच थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम कर सकता है। रीजन क्या है कि ultrawide अगर आप पास से देखते हैं तो 34 इंच एक बहुत बड़ी स्क्रीन हो जाती है, कुछ ज्यादा ही ये वाइड हो जाएगा, तो जिसकी वजह से क्या होगा कि इसके अंदर पिक्सलेशन की थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी। पिक्सलेशन यानी कि अगर व्हाइट स्क्रीन अगर रह रही है और ब्लैक से लिखा हुआ है तो वहां पर प्रॉब्लम उतना नजर नहीं आती है, लेकिन पिक्सल वहां पर ज्यादा नजर आते हैं। अगर स्क्रीन ब्लैक है और वहां पर अगर व्हाइट से लिखा हुआ है तो वहां पर पिक्सल्स जो है मिक्स होते हुए नजर आते हैं, वो पिक्सल्स दिखने लग जाते हैं, जिसकी वजह से थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपका लूज होता है। तो बड़ी स्क्रीन जब भी जाते हैं 32 इंच से ऊपर या फिर 32 इंच तक कुछ हद तक Full HD तो है चल सकता है, लेकिन Full HD का सही मजा 27 इंच तक आता है, उससे ऊपर बढ़ते हैं तो कम से कम टू के रेजुलेशन बहुत जरूरी हो जाता है, या फिर 32 इंच तक काम चला सकते हैं। थोड़ा सा दूरी अगर आप बना करके रखते हैं तो वो पिक्सलेशन आपको नजर नहीं आएगा, आपको एक्सपीरियंस बहुत अच्छा आएगा। लेकिन ये 34 इंच थोड़ी सी ज्यादा बड़ी हो जा रही है, तो वीडियो एडिटिंग पर्पज से अगर आपका टेबल 3 फीट का है और 3 फीट का टेबल है, लास्ट में अगर आप रखते हैं और आप पीछे हो जाते हैं, यानी कि 4 फीट दूरी पर अगर आप बैठते हैं, तो उस कंडीशन में ये पिक्सलेशन आपको नजर नहीं आएगा, वो दिक्कत नहीं आएगी, उस कंडीशन में ये आप जो है ले सकते हैं। लेकिन अगर आपका टेबल छोटा हुआ, आप जहां बैठते वो जगह कम हुई, पीछे आप नहीं जा सकते, बहुत पास से देखना है, तो ये Full HD आपको प्रॉब्लम कर सकता है, उतना मजा नहीं आएगा, क्योंकि वो जो पिक्सल्स हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको दिक्कत करेंगे। एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल रहा है इसके अंदर, I P S panel के साथ में आ रहा है, S R G B ninety five percent है इसके अंदर। तो यानी कुल मिला जुला करके थोड़ा सा चौंतीस इंच के हिसाब से मैं ये नहीं कहूंगा, अगर दूरी से देखना है, अगर बिल्कुल आपकी इच्छा ही है कि नहीं हमें ये मॉनिटर लेना ही है तो ले सकते हैं बिल्कुल भी। इसके अंदर जो है रीडर मोड भी मिल जाता है और साथ में जो एच डी एम आई का जो है कनेक्टिविटी इसके अंदर देखने को मिल रही है, हेडफोन आउट जैक मिल रहा है। और ये गेमिंग मॉनिटर कहता है, गेमिंग मॉनिटर चूंकि क्या ही कह सकते हैं, चूंकि ये 75 हर्ट्ज का मॉनिटर है तो 75 हर्ट्ज में आप किस लेवल पर जो है गेमिंग कर सकते हैं ये आपको ध्यान में रखना होगा, उसके हिसाब से ही आपको जो है इसे बाय करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से साइज बढ़ रहा है Full HD के अंदर, मुझे उतना मजा नहीं आएगा इसके अंदर। अगर नेक्स्ट मॉनिटर की अगर हम बात करें तो ये 29 इंच के अंदर एसर का जो ये मॉडल है एक्स जेड तीन सौ छह सी एक्स, ये बड़ा ही ट्रेंडिंग मॉडल रहा है और बहुत बिकता है। और रीजन इसका ये है कि कर्व में सस्ते में आने वाला, ultrawide में आने वाला ये एक ऐसा मॉनिटर है जो बहुत ही सस्ते में आता है और बहुत ही खूबसूरत होता है, बहुत ही प्यारा दिखता है और बाकी सारी चीज़ें भी बहुत अच्छी होती हैं इसकी। ये कर्व मॉनिटर होता है, पच्चीस साठ इंटू दस अस्सी यानी Full HD का इसके अंदर रेजुलेशन मिल जाता है। और सबसे बड़ी बात ये जो है इसका 200 हर्ट्ज जो है रिफ्रेश रेट मिल जाता है, वन एम एस जो है रिस्पॉन्स टाइम के साथ में आता है, यानी कि ये गेमिंग में बहुत ही अच्छा आपको फील दिलाने वाला है। एच डी आर फोर हंड्रेड का सपोर्ट मिल रहा है, दो एच डी एम आई और एक डिस्प्ले पोर्ट के साथ में ये आता है, स्टीरियो स्पीकर के साथ में आता है, आई केयर फीचर के साथ में आता है और व्हाइट कलर का ये दिखने में बहुत ही खूबसूरत मॉनिटर होता है। तो 29.5 करीब करीब 30 इंच के अंदर आने वाला ये बहुत ही खूबसूरत मॉनिटर हो सकता है। और मैं बहुत ही खूबसूरत और अच्छा कहने का मतलब ये है कि अभी फिलहाल इसका जो प्राइस है वो बाईस हजार रुपये में ये आपको मिल रहा है। तो 30 इंच के अंदर बाईस हजार रुपये में मॉनिटर अच्छा हो सकता है, आप बिल्कुल इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो है एसर के अंदर ही ये हमारा सबसे पसंदीदा मॉनिटर है और आपका भी हो सकता है। रीजन उसका ये है कि ये टू के मॉनिटर है, क्यू एच डी चौंतीस चालीस इंटू चौदह चालीस जो है इसका रेजोल्यूशन मिलने वाला है, यानी कि ये 34 इंच का है, बड़ा मॉनिटर है, लेकिन टू के का सपोर्ट मिल रहा है। तो अगर पास से भी आप जो है इसमें वीडियो एडिटिंग वगैरह करते हैं तो पिक्सेलेशन का जो प्रॉब्लम है वो इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं आने वाली है, बहुत ही स्मूथ दिखने वाली है इसकी स्क्रीन। उसका रीजन है इसका रेजोल्यूशन। एच डी आर टेन का सपोर्ट इसके अंदर भी मिल रहा है, वन एम एस का जो है रिस्पॉन्स टाइम के साथ में 75 हर्ट्ज इसका रिफ्रेश रेट है। वहीं पर बात आ जाती है कि गेमिंग में 75 हर्ट्ज पर कहां तक आप गेमिंग कर सकते हैं वो आप लोगों को भी पता होगा। कुल मिला जुला करके वीडियो एडिटिंग के लिए ये जो मॉनिटर 34 इंच के अंदर है बहुत अच्छा है, या फिर मल्टीटास्किंग के लिए। रीजन उसका ये है कि ये टू के के अंदर है। प्राइस की अगर हम बात करें तो इसका प्राइस अट्ठाईस हजार नौ सौ है, टू के में है, चौंतीस इंच के अंदर है, तो उनतीस हजार रुपए, उनतीस हजार रुपए, ये प्राइस बहुत अच्छा है, मॉडल भी बहुत अच्छा है। तो जिन लोगों को ultrawide चाहिए, मेरे हिसाब से, मेरे नज़र में सबसे अच्छा ये मॉनिटर हो सकता है। अन्यथा आपको बहुत पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं है। आप सत्रह हजार में एलजी का उनतीस इंच का ले लीजिए, आपका काम बन जाएगा। अगर कम दाम में ही अगर आपको ultrawide का मजा लेना है तो सत्रह हजार में जो फर्स्ट वाला मॉडल है उसको बाय कीजिए, अन्यथा टू के में जाइए और दस हजार, ग्यारह हजार और लगाइए और भरपूर आनंद लीजिए चौंतीस इंच के अंदर टू के तक का लेकर के। दोस्तों, ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। दोस्तों, मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।